ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। अर्थशास्त्र में सांख्यिकी के अंतर्गत अध्याय तीन से आज हम आंकड़ों का संगठन के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। हाँ तो बच्चों, आज हम आंकड़ों का संगठन के बारे में जानेंगे कि आंकड़ों का संगठन आखिर होता क्या है। मतलब आंकड़ों को व्यवस्थित करना, जिसको हम वर्गीकरण भी कहते हैं। जो हमारे आंकड़े बिखरे हुए होते हैं उनको व्यवस्थित करना ही आंकड़ों का संगठन कहलाता है। तो इस अध्याय में हम आ, सबसे पहले ये पढ़ेंगे कि आंकड़ों का हम पहले वर्गीकरण कैसे करते हैं, उसके बाद मात्रात्मक और गुणात्मक आंकड़ों का वर्गीकरण करेंगे, फिर उसका अंतर को जानेंगे, फिर बारंबारता वितरण सारणी क्या होती है, उसको कैसे तैयार करते हैं, वर्गों के निर्माण की तकनीक को जानेंगे, मिलान चिन्ह जो टेली मार्क्स होते हैं उसके बारे में जानेंगे, उसका निर्माण कैसे होता है। ठीक है, तो अब हम इसमें सबसे पहले ये देखते हैं कि आखिर आंकड़े का हम संग्रह क्यों करते हैं। देखो, आंकड़े इकट्ठे करना बहुत आसान है, आंकड़ों का हम संग्रह कर लेते हैं, जैसे जनगणना के द्वारा या प्रतिचयन के द्वारा हम आंकड़े इकट्ठा कर लेते हैं। कई सारे आंकड़े हम अपने रिसर्च या अपने जो हमें कार्य करना है उसके आधार पर हम आंकड़ों का चयन करते हैं और आंकड़ों को व्यवस्थित अपने कार्य के अनुसार करते हैं कि हमें आंकड़े किस प्रकार चाहिए। तो आंकड़ों को संख्यात्मक विश्लेषण करना ही आंकड़ों का संगठन है। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं, जैसे कि आपने देखा कि एक कबाड़ी होता है या रद्दी वाला होता है, वो क्या करता है, अपने सारे सामानों को, चाहे अखबार हो, कांच वाला सामान हो, अखबार हो, प्लास्टिक हो, बर्तने हो, उन सबको वो व्यवस्थित करता है। अगर वो व्यवस्थित नहीं करेगा तो क्या होगा, उसको व्यापार करना कठिन हो जाएगा, सारा का सारा सामान एक जगह पे जमा हो जाएगा। तो इस आंकड़े भी इसी प्रकार के होते हैं कि वो जब आप इकट्ठा करते हो प्रारंभ में तो अव्यवस्थित होते हैं, उससे हम कोई भी निष्कर्ष नहीं निकाल पाएँगे अगर आंकड़े हमारे जब तक व्यवस्थित ना हो। ऐसे ही एक उदाहरण जो हमने आपको दिया था कबाड़ी वाला, वो क्या करता है, वो अखबार अलग करता है, लोहे का सामान अलग करता है, पीतल, तांबा, एल्युमिनियम जो भी वस्तुएँ उसको मिलती है, प्लास्टिक, उन सबको अलग करता है। और उससे क्या होता है, उस व्यक्ति का सारा जो कबाड़ है वो व्यवस्थित हो जाता है और वर्गीकृत हो जाता है। अगर कोई खरीदार उसके पास आता है और जिस सामान को माँगता है तो उस सामान को ढूँढने में और देने में उसे बहुत आसानी होती है। ठीक इसी प्रकार हमें भी आंकड़े व्यवस्थित रखने चाहिए। जैसे आपने देखा होगा विद्यालय में लाइब्रेरी होती है, उसमें आपने देखा होगा पुस्तक व्यवस्थित रूप से रखी जाती है। इतिहास की किताबें एक तरफ, अंग्रेजी की एक तरफ, जनरल नॉलेज की एक तरफ, भूगोल की एक तरफ, ताकि कोई भी बच्चा जिस किताब को मांगना चाहे तो उसे आसानी से वो किताब उपलब्ध हो जाए। तो यही उदाहरण हमारा आंकड़ों का होता है कि आंकड़े हमारे लिए बहुमूल्य होते हैं और आंकड़ों को व्यवस्थित करने से हमें श्रम और समय दोनों हमारा बचता है। ऐसी कबाड़ी वाले का जो उदाहरण दिया गया है कि कबाड़ी वाला अगर अपने सामान को व्यवस्थित नहीं रखेगा तो उसे किसी भी वस्तु को ढूँढने में बहुत अधिक समय लगेगा। इसलिए वो क्या करता है, कांच की बनी हुई वस्तु अलग रखता है, अखबार अलग रखता है। पुस्तक ऐसी हम लाइब्रेरी में पुस्तकों में देखते हैं कि विज्ञान की किताबें अलग होती हैं, सामाजिक विज्ञान की अलग होती हैं, मनोरंजन कहानियों की किताबें अलग होती हैं, ताकि कोई भी व्यक्ति जब चाहे आसानी से किताब हासिल कर सके और उसको किताब ढूँढने में समय ना लगे। तो इन्हीं को ध्यान में रखते हुए जो हमारे आंकड़े होते हैं उनको भी हमें व्यवस्थित रखना होता है। तो आंकड़े जब हम आरंभ में इकट्ठा करते हैं तो वो अपरिष्कृत आंकड़े कहलाते हैं। जैसे कबाड़ी वाले ने सामान इकट्ठा किया था, ऐसे ही आंकड़े भी हम इकट्ठा कर लेते हैं। अगर आंकड़ों को हम व्यवस्थित नहीं करेंगे तो उससे जो निष्कर्ष निकलेगा वो गलत निकलेगा और हम उन आंकड़ों को में सही ढंग से जो सांख्यिकी के सूत्र हैं या उनके जो फॉर्मूले उनका भी सही ढंग से उसको लागू नहीं कर पाएँगे और उससे हमारे जो निष्कर्ष हैं वो भ्रमिक या गलत हो सकते हैं। तो इसलिए आंकड़ों का उचित संगठन तथा उसका प्रस्तुतिकरण होना बहुत आवश्यक है, तभी हम उसका विश्लेषण कर पाएँगे। आंकड़ों के संग्रह के पश्चात जो सबसे महत्वपूर्ण चरण होता है वो संगठित आंकड़ों को संगठित करके उसको वर्गीकृत रूप में प्रस्तुत करना होता है। वर्गीकृत का मतलब आंकड़ों को अलग-अलग रूप में हम उसका अध्ययन करेंगे। जैसे हम उदाहरण एक ले लेते हैं कि हमारे स्कूल में 100 विद्यार्थी के छात्र हैं जिनके गणित के अंकों के आंकड़े हमें इकट्ठे करने हैं। तो इसको हम 3.1 में देखते हैं कि हमने गणित के जो आंकड़े हैं किस प्रकार हैं। जो हमने प्रारंभ में इकट्ठे किए, जैसे 100 छात्र हैं जिन्होंने परीक्षा दी गणित की, ये उनके सारे अंक हैं जो छात्रों ने प्राप्त किए। इसी प्रकार एक और उदाहरण है कि हम अपने पड़ोस में जैसे 50 परिवार रह रहे हैं और वो भोजन पे कितना खर्च करते हैं, तो उसका हमें एक औसत आय निकालनी है कि वो कितना व्यय करते हैं अपने खाने पे। तो इसके लिए हमने जो आंकड़े इकट्ठे किए वो 3.2 में हम देखते हैं। तो 3.2 में हमने जो आंकड़े देखे वो इस प्रकार हैं। ये खाद्य पदार्थों पे 50 परिवारों के मासिक पारिवारिक व्यय, जो लोग 50 परिवार हैं हमारे आसपास वो अपने एक महीने में कितना खर्च करते हैं खाने पीने में। तो इसमें कोई 1904 खर्च कर रहा है, कोई 5000 कर रहा है, ठीक है, कोई 2000 कर रहा है, कोई 3000 से ऊपर कर रहा है। तो ये व्यवस्थ ये आंकड़े तुम्हारे हमने इकट्ठे किए, लेकिन ये आंकड़े हमारे व्यवस्थित नहीं है। इससे हमें किसी प्रकार का ज्ञान नहीं हो पा रहा है कि कितने परिवार हमारे एक हज़ार से ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं मासिक व्यय, कितने हमारे परिवार पाँच हज़ार से ऊपर खर्च करते हैं, इससे हमें कुछ पता नहीं चल रहा है। इसी प्रकार जो 3.1 जो इसमें दे रखा है कि 100 छात्रों के जो गणित के अंक यहाँ दिए हुए हैं, इससे भी हमें ठीक से पता नहीं चल रहा है कि किस छात्र, कितने छात्रों के शून्य अंक हैं, कितने छात्रों के 80 से ऊपर हैं, कितने छात्रों के 90 से ऊपर हैं। तो ये अव्यवस्थित आंकड़े हैं और समस्या तब और बढ़ सकती है जब 50 परिवारों की मासिक आय का पता करने के बजाय अगर 5000 परिवार हो तब हम हम कैसे हर एक परिवार के आंकड़ों के मतलब उनका व्यय को जानेंगे, ये हमारे लिए बहुत कठिन है। तो इसी प्रकार अगर छात्रों की संख्या भी सौ से एक हज़ार हो जाए तो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। तो यही उदाहरण दे रखा है कि कबाड़ी वाला जैसे बहुत बड़ा कबाड़ का ढेर लगा देता है और उसका कार्य अव्यवस्थित रहता है तो उसे चीज़ें ढूँढने में कठिनाई होती हैं। हमारी स्थिति भी यही होगी कि अगर हमारे पास आंकड़े बहुत ज़्यादा हैं या उसका भंडार बहुत ज़्यादा है तो उससे हम कोई भी सूचना कैसे प्राप्त करें? तो इसके लिए सबसे आवश्यक है कि हमें आंकड़ों, विशाल आंकड़ों को व्यवस्थित करना होगा ताकि हम उनके माध्यम से जो भी निष्कर्ष निकालना चाहें वो आसानी से निकाल सकते हैं। वर्गीकरण के द्वारा अपरिष्कृत आंकड़ों को संक्षिप्त एवं बोधगम्य बनाया जा सकता है। मतलब बहुत ज़्यादा जो आंकड़े हैं उनको हम व्यवस्थित करके बहुत अच्छे ढंग से संक्षिप्त में और बोध मतलब बोध ज्ञा का मतलब होता है उसे समझने वाला बनाया जा सकता है। और उनको आंकड़ों को हम एक ही वर्ग में रखकर उसका निष्कर्ष निकाल सकते हैं या किसी प्रकार की कठिनाई को ढूँढने में हमें सहायता मिल सकती है। और उससे हम तुलनात्मक अध्ययन भी कर सकते हैं और निष्कर्ष निकालने योग्य भी हम उन आंकड़ों को अपने अनुसार बना सकते हैं। जैसे सरकार हर प्रत्येक दस साल बाद क्या करती है? भारत में जनसंख्या की गणना करती है और ये आंकड़े बहुत ज़्यादा विशाल होते हैं। कम से कम इसमें एक ही परिवार से 35 से 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन सारे आंकड़ों से अर्थपूर्ण अर्थपूर्ण निष्कर्ष निकालना एक बहुत ही असंभव कार्य लगता है। लेकिन जब इन आंकड़ों को हम विभाजित करते हैं लिंग के आधार पर, शिक्षा के आधार पर, वैवाहिक स्थिति, पेशा आदि पर हम इनको वर्गीकरण करते हैं तो इससे भारत की पूरी जनसंख्या की संरचना हमें समझ में आ जाती है। कैसे? कि हमारे देश में कितने पुरुष हैं, कितनी महिलाएँ हैं, कितने बच्चे पढ़े लिखे हैं, कितने शिक्षित हैं, कितनों की शादी हो गई है, कितनों की नहीं हो गई है, किसके घर में टीवी है, किसके पास फोर व्हीलर है। हम इन आंकड़ों को अलग अलग कैटेगरी में बांट सकते हैं, जिससे हमें देश की जो जनसंख्या है उसे समझने में आसानी होती है कि हमारे देश में मध्यम वर्ग ज़्यादा है या गरीब वर्ग ज़्यादा है या अमीर वर्ग ज़्यादा है, और इससे हम अन्य देशों की जनसंख्या से तुलना भी कर सकते हैं। तो आप परिष्कृत आंकड़े चरों के प्रशिक्षण से बने होते हैं।
अब हम आंकड़ों का वर्गीकरण करते हैं कि आंकड़ों को कैसे कैसे हम अलग अलग हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। तो इसमें जैसे पुस्तकों को आप देखते हैं किसी लाइब्रेरी में जाके तो पुस्तकों को को विषय के अनुसार हम बांट देते हैं, जैसे इतिहास, भूगोल, गणित आदि वर्गीकरण कर देते हैं उनको। या हम वर्णमाला के आधार पर, लेखकों के आधार पर भी पुस्तकों का वर्गीकरण कर सकते हैं। एक एक ए कैटेगरी की किताब, बी कैटेगरी की किताब, सी कैटेगरी की किताब या राइटर्स के नाम के आधार पर या प्रकाशन के आधार पर हम उनको वर्गीकरण कर सकते हैं। इसी प्रकार हम आंकड़ों को भी अलग अलग रूप में वर्गीकृत कर सकते हैं और उनको हम काल अनुक्रमिक वर्गीकरण के रूप में कर सकते हैं। समय के अनुसार आंकड़ों को हम डिवाइड कर सकते हैं, ईयर वाइज हम उसको कर सकते हैं। आंकड़ों को वर्ष, तिमाही, मासिक, साप्ताहिक आदि के रूप में कर सकते हैं। उनको आरोही या अवरोही क्रम में कर किया जा सकता है। और जैसे भारत की जनसंख्या के वर्गीकरण हमें दिखाता है कि जो हमारा चर है वो जनसंख्या है और एक काल श्रेणी है, मतलब हम दस वर्ष के अंदर जनसंख्या को गणना करते हैं। जैसे हम यहाँ पे एक उदाहरण से समझ सकते हैं, जैसे हमने ईयर वाइज यहाँ पे आंकड़े इकट्ठे किए। उन्नीस सौ इक्यावन में हमारे देश की जनसंख्या पैंतीस दशमलव सात करोड़ थी, इकसठ में forty three point eight, nineteen ninety one में एटी, एटी वन पॉइंट एट और दो हज़ार एक में एक सौ दो दशमलव सात करोड़। तो ये जो हमने आंकड़े इकट्ठा किए, हमने ये वर्ष वाइज इकट्ठे किए हैं। इसी प्रकार हम स्थानिक वर्गीकरण भी कर सकते हैं स्थान के आधार पर, और भौगोलिक कारण, भौगोलिक देश, भौगोलिक स्थिति या देश, राज्य, शहर, जिला, कस्बा आदि के आधार पर भी हम आंकड़ों को वर्गीकरण कर सकते हैं, जिसको हम चित्र आपको जो रेखा, ये क्या बोलते हैं, उदाहरण है, हम इसमें दिखा सकते हैं। जैसे गेहूं का उत्पादन, गेहूं की उपज है किलोग्राम एकड़ में, अमेरिका में उन एक हज़ार नौ सौ पच्चीस, ब्राज़ील में एक सौ सत्ताईस किलोग्राम एकड़ में गेहूं की उपज की की जाती है, चीन में इतना है, और भारत में आप देख रहे हैं यहाँ पर एट सिक्सटी टू एकड़ पर मतलब हमारे यहाँ जैसे गेहूं की उपज की जाती है। तो यहाँ एक तरफ देश है और दूसरी तरफ इनकी संख्या दे रखी है। तो ये हम देश के आधार पे भी आंकड़ों को वर्गीकृत कर सकते हैं, जिससे हमें समझने में आसानी हो जाती है और तुलना करने में भी। जैसे आप यहाँ पे उदाहरण देख रहे हैं कि यहाँ पे किताबें फैला के रखी हुई हैं और यहाँ पे किताबें पूरी अलमारियों में क्रम वाइज लगी हैं। तो यहाँ से हमें कोई भी किताब अगर ढूंढनी हो तो हमें बहुत आसानी होगी। हम तुरंत जाएँगे, वर्गीकरण को देखेंगे और किताब चुन लेंगे। लेकिन यहाँ पर आप किसी भी किताब का चयन आसानी से नहीं कर पाओगे, समय पर बहुत वेस्ट होगा, समय भी लगेगा, ठीक है, और आपके इंटरेस्ट में भी कमी आएगी। तो हमें आंकड़े, जो हमें इस प्रकार के आंकड़े मिलते हैं उन्हें हमें इस प्रकार व्यवस्थित करना चाहिए, तभी उससे निष्कर्ष सही निकलेंगे। इसके बाद आंकड़ों में की दो और विशेषताएँ होती हैं। एक होता है मात्रात्मक आंकड़े, एक होते हैं गुणात्मक। तो जो आपके मात्रात्मक आंकड़े होते हैं उनकी विशेषता अधिकतर गुणों से संबंधित होती है, जैसे राष्ट्रीयता, साक्षरता, धर्म, लिंग, वैवाहिक। इसके आधार पर हम आंकड़ों को अलग-अलग वर्गीकृत कर लेते हैं कि भाई इस धर्म के लोग हैं, लिंग पुरुष है कि महिला है, वैवाहिक है या अवैवाहिक है। तो इन्हें हम मात्रात्मक के रूप में बोल सकते हैं। तो गुणात्मक की विशेषताएँ भी होती हैं, जैसे उपस्थित है या अनुपस्थित आधार पर हम वर्गीकरण कर सकते हैं। तो उन्हें हम आंकड़ों को ऐसे वर्गीकरण किया जाता है तो उन्हें हम गुणात्मक वर्गीकरण कहते हैं। उदाहरण हम इसका देख लेते हैं तो आपको और अधिक क्लियर हो जाएगा। जैसे जनसंख्या को गुणात्मक जो चर है वो लिंग के आधार पे है, मतलब जनसंख्या में कितने पुरुष हैं कितनी स्त्री हैं, ये गुणात्मक चर आ जाता है, गुण उसका आ जाता है। और जो आ, मात्रात्मक होते हैं उसमें हम संख्या में आ, उनको डिवाइड कर सकते हैं, संख्या में हम नाप सकते हैं। जैसे यहाँ पे अभी दिया हुआ है, ये जनसंख्या है उसको हमने पुरुष और स्त्री में बांटा है, फिर पुरुष को वैवाहिक और अवैवाहिक, ऐसी स्त्री को वैवाहिक और अवैवाहिक। इस प्रकार हम आंकड़ों को आसानी से वर्गीकृत कर सकते हैं। तो ये वाले जो आंकड़े कहलाएँगे गुणात्मक कहलाएँगे, किसी की विशेषता बताने वाले वो गुणात्मक होंगे। जैसे गुण काला, सफेद और पुरुष, महिला उपस्थित है या अनुपस्थित है, ये सब आंकड़े तुम्हारे मात्रात्मक कहलाएँगे।
गुणात्मक कहलाएँगे। और जो तुम्हारे दूसरे आंकड़े हैं जिसमें हम ऊंचाई, भार, आयु, छात्रों के अंक आदि, ये मात्रात्मक कहलाएँगे, जिनको हम मात्रा में दर्शा सकते हैं। तो इसमें हम जैसे ऊंचाई का भार है और छात्रों की आयु कितनी है, पंद्रह साल, बीस साल, ठीक है, छात्रों के कितने अंक प्राप्त हुए हैं, साठ, सत्तर परसेंट, नब्बे परसेंट, वो सबको हम इसमें दर्शा सकते हैं क्योंकि ये मात्रात्मक है जिसको हम गणना कर सकते हैं। इसके बाद आता है चर, स्वतंत्र सतह और विविध चर। इसको हम आ, समझेंगे कि ये आखिर होते क्या हैं। तो बच्चों, चर क्या होता है इस बारे में हम अध्ययन करते हैं। चर वे मूल्य होते हैं जिनका मान एक मद से दूसरे मद में बदलता रहता है और जिन्हें हम संख्यात्मक रूप से माप सकते हैं। जैसे एक, दो, सौ, पचास, इस तरह हम उसको माप सकते हैं। इस प्रकार चर भी दो प्रकार के होते हैं। एक होता है सतह चर, एक होता है विभिक्त चर। तो सतह चर क्या होता है? जब कोई भी संख्यात्मक मान हो जिसे हम संख्या के रूप में मान माप सकते हैं तो उसे हम सतह चर कहते हैं। जैसे एक, बीस, एक बटा दो, वर्गमूल दो या दशमलव की कोई भी संख्या हो। इसके बाद आता है विभेद चर। ये केवल संख्यात्मक मान वाले हो, हो सकते हैं, जैसे छात्रों की संख्या, परिवार के सदस्यों की संख्या। ये निश्चित होता है कि इसमें कितने छात्रों की संख्या होगी, कितने परिवारों की संख्या होगी। इसके आता, बाद आता है समावेशी वर्गांतर और अपरजीवी वर्गांतर में क्या अंतर है। आप यहाँ पे देख रहे हैं समावेशी वर्गांतर में जो सीरीज हम लेते हैं क्लास इंटरवल वो जीरो से नौ, दस से उन्नीस, तो इसमें जो हमारी ये पहली इस वाली संख्या को हम एल वन बोलते हैं, लोअर लिमिट, और एल टू होती अपर लिमिट, उस सीमा और निम्न सीमा बोलते हैं। तो इसमें आप देख रहे हैं एल टू यहाँ पे नौ है और एल वन दस हो गया, तो इसमें अंतर आ जाता है यहाँ पर। जबकि अपरजीवी वर्गांतर में जो आ, क्लास इंटरवल है वो देखिए किस प्रकार होता है, जीरो से nine point five, nine point five से नाइनटीन पॉइंट फाइव और नाइनटीन पॉइंट फाइव से ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव। इसमें जो एल टू की सीमा है वो एल वन बदल जाती है, सेम हो जाती है। तो इनकी परिभाषा इस प्रकार है। अपरजीवी जो हमारा वर्गांतर होता है उसको हम कह सकते हैं कि इस विधि की तुलना में समावेशी विधि किसी वर्ग अंतराल में उच्च वर्ग सीमा को नहीं छोड़ती। इस विधि में किसी वर्ग उच्च वर्ग सीमा को सम्मिलित किया जाता है, अर्थात दोनों वर्ग सीमाएँ वर्ग अंतराल का हिस्सा होती हैं। जबकि समावेशी वर्गांतर इस विधि के द्वारा वर्गों का गठन इस प्रकार किया जाता है कि एक वर्ग की उच्च सीमा अगले वर्ग की निम्न सीमा के बराबर होती है। इस विधि से आंकड़ों को संतता बनी रहती है। इस विधि के अंतर्गत उच्च वर्ग सीमा को छोड़ देते हैं, परंतु एक वर्ग की निम्न सीमा को इसमें शामिल कर लिया जाता है। अब हम ये देखेंगे कि समावेशी विधि द्वारा बारंबारता का निर्माण हम कैसे कर सकते हैं, जिसको हम इंग्लिश में क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। जैसे हमने इसमें एक उदाहरण लिया है कि हम सात संख्या से वर्गांतराल बनाएँगे और यहाँ पे बच्चों के अंक दिए हुए हैं, जैसे किसी बच्चे के 28 आए, किसी के 17, किसी के 15, ये हमारे पास लगभग 60 बच्चे के अंक हैं। तो यहाँ पे हमें पहले से दे रखा है कि सात का वर्ग अंतराल लेना है और समावेशी विधि का प्रयोग करना है। तो जीरो से सात हमने एक वर्ग अंतराल लिया है, फिर सात से हमने चौदह लिया है और चौदह से इक्कीस, इस तरह हम लगातार सात का अंतर लेके वर्ग अंतराल बनाएँगे, जिसको क्लास इंटरवल बोलते हैं, L one minus L two. अब सबसे पहले टेली मार्क्स, अब हम इसको मिलान जो चिन्ह है उसे कैसे निकालते हैं। तो जैसे जीरो से सात, जीरो से सात अंक प्राप्त करने वाले कितने छात्र हैं, तो जैसे इसमें 28 है, पहली संख्या 28 है, तो हम इसको यहाँ पे जैसे हम 28 को काटेंगे तो 28 संख्या हमारी कहाँ आएगी, एक से 28 में आएगी या 28 से इसमें आएगी, तो हमारी संख्या इसमें आएगी। उसके बाद है 17, तो 17 संख्या हमारी कित किसमें आएगी, 14 से 21 के बीच में। 21 आपको देख रहे बड़ी है और 14 छोटी है, तो यहाँ पर हमारा पहला डंडा हम यहाँ पे खींच लेंगे इसको इस तरह, ये पहला हमारा एक बन गया। उसके बाद इसमें आ गया 15, तो 15 संख्या भी हमारी इसी में आएगी क्योंकि 14 संख्या छोटी है और 14 से 21 बड़ी है, तो इसमें हमारी दूसरी संख्या यहाँ पर आ जाएगी। इस प्रकार 22 है, इसमें एक और संख्या 22, तो 22 को हम यहाँ काटेंगे, 21 और 28 के बीच में हम यहाँ पे एक लाइन खींच देंगे, 22 हमारी यहाँ पर आएगी।
तो इसी प्रकार हम उनतीस से सारी संख्याओं को मिलान करते चले जाएँगे। तो हमने देखा ये चार है और एक हमने यूँ काटा यहाँ पे तो पाँच हो गए। ये जो पूरा आपको दिख रहा है ये हम पाँच मानेंगे इसको, चार प्लस एक पाँच, ये भी आपका पाँच हो गया और ये हो गया आपके चार, तो कितने हो गए? पाँच और पाँच दस और चार चौदह। तो आपने देखा कि हमने जो काउंट किया सी एफ चौदह है। ऐसी पाँच और पाँच दस और तीन तेरह, पाँच और पाँच दस तीन तेरह। तो आपने देखा कि हमने जितनी भी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है पूरे की पूरी निकाल ली और इसका टोटल साठ आना चाहिए, मैच करना चाहिए क्योंकि ये संख्या हमारी साठ है। तो बारंबारता ऐसा ही निकाला जाता है, टेली मार्क्स को काउंट करके हम सी एफ बारंबारता निकाल लेते हैं। तो बच्चों आपने सीखा कि वर्ग अंतराल समावेशी विधि के द्वारा हम बारंबारता की गणना कैसे कर सकते हैं।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।